Hello all the dear student of class 7, welcomes you all in another video of science bring by the Brijesh Ojha in our channel known as the Science Master. Okay, so let's start the next chapter, that is the weather, climate and adaptation. अगला जो चैप्टर है आपका weather climate and adaptation, उस चैप्टर को लेकर के आप लोग के बीच में फिर से मौजूद हूं मैं, क्योंकि आपके हाफ ईयरली एग्जाम्स भी आने वाले हैं, तो कुछ पोर्शंस अगर बाकी रह गए हैं तो उन पोर्शंस के लिए ये वीडियो मैं तैयार कर रहा हूं ताकि आपकी कुछ मदद हो सके और आप समझ सकें अच्छे से इस चैप्टर को। तो चलिए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। अच्छा, आप सभी ने अभी देखा होगा कि आईपीएल के मैचेस चल रहे हैं और अभी खत्म हुए हैं जस्ट आईपीएल के मैचेस, और मुंबई इंडियन एज यूजुअल जीत गया। ठीक है, ये अब उसकी आदत सी बन गई है कि वो आईपीएल के हर टूर्नामेंट को जीतते जा रहा है, तो अच्छी बात है। मुंबई इंडियन को many many congratulation for their win. और आगे जब बात करते हैं तो आपने अगर मैच देखा, अगर शुरू से बहुत सारे लोग जो हैं बड़े इंटरेस्टेड होते हैं मैच देखने के लिए, शुरू से बैठ जाते हैं, तो सबसे पहले आप देखे होंगे कि मैच में आप देखते हो या घरेलू कोई मैच हो या आईपीएल के मैचेस हो, तो सबसे पहले आ जाते हैं आकाश चोपड़ा जी और कहते हैं आज का मौसम कैसा है, तो इसके मिजाज के बारे में जानने के लिए चलते हैं सुनील गावस्कर के पास। तो सुनील गावस्कर साहब बताते हैं कि आज का सनी ब्राइट सन है आज का, और जो ब्राइट सन है उसकी वजह से जो पिच का मॉइस्चर है वो उड़ सकता है, तो बाद में खेलने वाली टीम के लिए ये फ्लैट विकेट हो जाएगा और खेलने में, बैटिंग करने में बड़ी आसानी होगी। कभी कभी कहते हैं कि बाद में ड्यू पड़ने की भी संभावना है। तो ये जो संभावनाएं हैं, ये संभावनाएं क्या है? ये संभावनाएं ही तो वेदर हैं और कुछ नहीं है। ये वेदर जो है ये लगातार चेंज होने वाली प्रक्रिया है। अगर आप देखोगे तो कभी-कभी आप सुबह-सुबह उठते हो तो आपको ठंडा-ठंडा महसूस होता है, दोपहर जाते-जाते धूप हो जाती है काफी कड़ी, फिर शाम होते-होते फिर आपको ठंडा महसूस होने लगता है। तो this is a frequent change in the condition of our surrounding is known as the weather. ये जो लगातार जो हमारे आसपास के कंडीशंस में, वेदर्स में जो लगातार जो चेंजेस आ रहे हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? उसी को हम लोग वेदर कहते हैं। तो वेदर क्या है अब जानते ही हैं कि our earth is surrounded by a layer of air, ठीक है ना, जिसको हम क्या कहते हैं, एटमॉस्फेयर कहते हैं। जो अर्थ है हमारा, हमारे चारों तरफ वो एक ब्लैंकेट ऑफ एयर से ढका हुआ है और उसको हम लोग क्या कहते हैं, एटमॉस्फेयर कहते हैं। अब ये एटमॉस्फेरिक कंडीशन में जो लगातार चेंजेस आते हैं उन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं कि वेदर कंडीशंस, ठीक है ना। The condition of atmosphere At a particular time and place is called weather. इसको हम लोग क्या कहते हैं? वेदर कहते हैं, ठीक है ना। अब ये वेदर सिचुएशन चेंज होते रहते हैं। जैसे अगर आप टेलीविजन देखोगे तो जो सुबह सुबह अगर आप समाचार सुनोगे तो उसमें जो वेदर कंडीशन अगर बताएगा तो वो सुबह 5:30 बजे का बताएगा कि 5:30 बजे टेम्परेचर कैसा था। रात को देखोगे तो दोपहर का बताएगा। तो उसमें दो चीजें होती है, एक maximum temperature होता है और एक minimum temperature होता है। यानी पूरे दिन के समय में जितना टेम्परेचर हाई होता है उसको हम लोग maximum temperature कहते हैं। The highest temperature of the day is known as the maximum temperature and the minimum temperature is the lowest temperature of the day. दिन के समय में, सुबह में, रात में, शाम को, किसी भी समय पे अगर टेम्परेचर में सबसे ज्यादा जो कमी आती है उसको हम लोग मिनिमम टेम्परेचर कहते हैं। और जो सबसे हाई लेवल पे टेम्परेचर होता है पूरे दिन में, सुबह से लेकर के रात तक में, तो उसको हम लोग maximum temperature कहते हैं। तो maximum और minimum temperature. अब इसकी गणना कौन करता है? इसकी जो गणना करने वाले लोग हैं <clears throat> उनको हम लोग कहते हैं मेट्रोलॉजिस्ट। क्या कहते हैं? मेट्रोलॉजिस्ट कहते हैं उनको, मेट्रोलॉजिस्ट। मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट होते हैं that measure और रिकॉर्ड the temperature. Metrologist क्या होते हैं? Study about weather condition. तो उनको हम लोग मेट्रोलॉजिस्ट कहते हैं। और मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट्स क्या होते हैं? जो that keep record about the changing weather conditions, जो वेदर कंडीशन में हो रहे बदलावों के बारे में अपने रिकॉर्ड जो है मेंटेन करके रखते हैं, तो उसको मेट्रोलॉजिस्ट कहते हैं हम लोग। अब कह रहा है कि जो एलिमेंट ऑफ वेदर है तो वो बड़ी सारी अलग अलग हो सकते हैं और अलग अलग जगहों के लिए जो वेदर कंडीशंस हैं वो भी क्या हो सकती हैं, अलग अलग हो सकती हैं, ठीक है। तो ये maximum और minimum temperature की बात हो गई। चलिए इसी में आगे हम लोग बात करते हैं क्लाइमेट्स के बारे में। Climate क्या होता है, climate क्या होते हैं? The same type of weather for a longer period of time is called its climate, is called its climate.
तो कह रहा है कि Climate क्या है, कह रहा है कि अगर एक जैसा ही वेदर कंडीशन अगर लंबे समय तक अगर होता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, Climate कहते हैं। जैसे अगर हम लोग डेजर्ट कंडीशन राजस्थान की बात करें तो वहां का जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो कैसा है, हॉट है, तो वो हॉट Climate कहलाएगा। अगर हम लोग नॉर्थ पोल पे चले जाएं, साइबेरिया में चले जाएं, तो वहां का टेम्परेचर कैसा है, कोल्ड है, तो वो कोल्ड Climate कहलाएगा। क्योंकि साल के ज्यादातर हिस्सों में वहां पे बड़ी ज्यादा ठंड पड़ती है, इसीलिए लॉन्गर पीरियड में एक ही तरीके का वेदर कंडीशन रहता है, तो उसको हम लोग Climate कहते हैं। उसी तरीके से राजस्थान वगैरह जो इलाके हैं वहां पे पूरे साल में ज्यादातर महीनों में वहां पे एक ही जैसा टेम्परेचर रहता है, एक ही जैसे वेदर कंडीशंस होते हैं, तो इसीलिए उसको उस जगह का Climate कहते हैं। अब ये जो Climate है ये कुछ चीजों पे डिपेंड करता है, जैसे factor on which climate depends, ठीक है। तो पहला है डिस्टेंस फ्रॉम the सी, ठीक है। अब जो जगह है जैसे कोलकाता है, मुंबई है, चेन्नई है, ये सब कुछ जगह है जो कि ये सब जो जगह है ये सब कहाँ है, they are close to the seas या ओशिन्स के नजदीक है, सीज या ओशिन्स के ये नजदीक है। तो वहां का जो टेम्परेचर है वो क्या होगा, वो ह्यूमिड होगा, वहां पे बड़ी गर्मी पड़ती है, वहां पे ह्यूमिडिटी बड़ी ज्यादा होती है, चिपचिपाहट होती है वहां की गर्मी में। तो वहां का जो Climate होगा वो कैसा होगा, वो मॉडरेट होगा, ठीक है ना। अब जैसे जैसे समुद्र से दूरी बढ़ती जाएगी, अगर हम नॉर्थ की तरफ बढ़े, जैसे अपने देश में अगर हम लोग ज्यादातर जो समुद्री इलाके हैं वो कहाँ है, वेस्टर्न घाट से लेकर के हमारे यानी मुंबई गुजरात की तरफ से लेकर के, और वैसे ही नीचे से घूमते हुए आ जाए तो बंगाल तक आ जाएंगे हम लोग, उड़ीसा बंगाल तक आ जाएंगे। तो ये पूरा जो नीचे का इलाका है, जो साउदर्न पार्ट है, वो हमारा समुद्र के घिरा हुआ है, और ऊपर वाले जो इलाके हैं वो समुद्र से दूर है। तो ऊपर का जो Climate है, जैसे जैसे हम समुद्र से दूर होते चले जाएंगे तो वैसे वहां का टेम्परेचर एक्सट्रीम होता जाएगा। तो एक्सट्रीम टेम्परेचर का मतलब क्या है कि या तो वो ठंडे होंगे या वो गर्म होंगे, ठीक है ना। तो या तो वो ठंडे होंगे, जैसे जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, ये सब इलाके हैं जो बड़े ठंडे होते हैं, और या तो गर्म होंगे, जैसे राजस्थान गुजरात, ये सब जो इलाके हैं वो गर्म है, तो एक्सट्रीम होते चले जाएंगे। तो समुद्र से दूरी बढ़ती जाएगी तो वो एक्सट्रीम टेम्परेचर होते जाएंगे। दूसरा जो है इसमें है वो है ह्यूमिडिटी।
The amount of water vapour, the amount of water vapour in air. हवा में वाटर वेपर की मात्रा कितनी है वो उस जगह की ह्यूमिडिटी को बताता है। अब जैसे बारिश के दिनों में बहुत ज्यादा अगर बारिश हो जाए तो बारिश के दिनों में आप देखोगे कि आपको चिपचिपी गर्मी होने लगती है, आपको गर्माहट होती है तो आप कहते हो कि चिपचिपाहट हो रही है या पसीना जो है चिपक जा रहा है। क्यों? क्योंकि जो रेट ऑफ परसिपेशन है, जो पसीना निकलने का आपका रेट है, वो इवापोरेट नहीं हो पा रहा है, वो बाहर हवा में नहीं जा पा रहा है, इवापोरेशन उसका नहीं हो पा रहा है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज्यादा अमाउंट में वाटर वेपर जो है वो एयर में मौजूद है, जिसकी वजह से आपका पसीना सूख नहीं पा रहा है। और जब पसीना सूखेगा नहीं तो चिपचिपी होगी, गर्मी होगी, आपको अनकंफर्टेबल महसूस होगा। ठंडी के दिनों में भी ऐसा ही होता है। ठंडी के दिनों में जो मॉइस्चर कंटेंट होते हैं, जो ड्यू होता है, वो एयर में ज़्यादा होता है, इसलिए आपके कपड़े जल्दी नहीं सूखते हैं। तो ये जब समुद्र के नज़दीक वाले जो इलाके होंगे वहाँ पे ह्यूमिडिटी हाई होती है, हाई ह्यूमिडिटी होगी, वहाँ पे गर्मी आपको बहुत ज़्यादा लगेगी। लेकिन जैसे जैसे समुद्र से दूर होते जाएंगे तो ह्यूमिडिटी यानी एयर में वाटर वेपर का अमाउंट भी क्या होता जाएगा, कम होता चला जाएगा। एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड का मतलब होता है height from the height above the sea level, above the sea level, ठीक है ना, यानी ऊंचाई वाले जगह, पहाड़ी इलाके। सीधे सीधे आसान शब्दों में समझने का प्रयास करें तो हाई एल्टीट्यूड यानी जितने ऊंचाई पे चले जाएंगे, पहाड़ी इलाकों में चले जाएंगे, वहां पे ठंड रहती है। आप लोग सुने होंगे कि लोग घूमने के लिए कहाँ जाते हैं, दार्जिलिंग जाते हैं, शिमला जाते हैं, हाँ, ऋषिकेश, ऊपर केदारनाथ, बद्रीनाथ की यात्रा करने चले जाते हैं, जब तो लेह लद्दाख चले जाते हैं घूमने के लिए। तो ये हाई एल्टीट्यूड वाले जो जगह है वो समुद्र से ऊंचाई पे है, काफी ऊंचाई पे है, तो वहां का टेम्परेचर क्या होगा, वहां का टेम्परेचर कम होगा। तो एल्टीट्यूड यानी ऊंचाई जितनी ज्यादा होगी वहां का टेम्परेचर जो होगा उतना ही सुखद होगा, उतना ही पीसफुल होगा। नेक्स्ट है हमारा डी, जो फैक्टर डिपेंड करता है वो होता है हमारा amount of sunlight receive, amount of sunlight receive. तो पूरे साल में जहां पे सनलाइट ज्यादा पड़ती है, जैसे इक्वेटर के आसपास के जो इलाके हैं, तो वो वहां पे सनलाइट जो होती है वो डायरेक्ट आती है। तो इक्वेटर के आसपास या इक्वेटर पे रहने वाले या पड़ने वाले जो देश हैं वो ज्यादा गर्मी महसूस करते हैं, इसलिए वहां के लोग जो होते हैं वो काले होते हैं। काला होना कोई अभिशाप नहीं है, मैं ऐसे आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि उनके शरीर का ये एक एडॉप्टेशन है कि वहां के लोग जो होते हैं वो सांवले होते हैं या डीप कलर के होते हैं, जिसकी वजह से उनका एक एडॉप्टेशन बन जाता है कि वो उतनी गर्मी को बर्दाश्त कर सके। तो इक्वेटर पर पड़ने वाले जितने भी देश हैं, जैसे श्रीलंका जो है वो इक्वेटर के आसपास ही है, उसके अलावा जो साउथ अफ्रीका कंट्रीज हैं, वेस्ट इंडीज है, ये सब के सब इक्वेटर के आसपास पड़ते हैं, इक्वेटर पे पड़ते हैं। तो वहाँ पे रहने वाले लोग भी वैसे ही हैं, सांवले हैं, क्योंकि उनके शरीर में मेलेनिन की मात्रा बढ़ जाती है और ये मेलेनिन क्या करता है, सन की अल्ट्रावायलेट रेज से उनके बॉडी को प्रोटेक्ट करने में मदद करता है। तो ये एक तरीके का उनका एडॉप्टेशन है जिसकी वजह से वो इतने सांवले या उस तरीके से हो गए हैं। तो ये फैक्टर्स है जिनके ऊपर में कोई भी क्लाइमेट जो है किसी एक पार्टिकुलर जगह का वो डिपेंड करता है। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं थोड़े से Climatic Zones के बारे में और वो क्या होते हैं उनको देखते हैं। चलिए बात करते हैं अभी हम लोग क्लाइमेटिक जोन के बारे में। तो दो क्लाइमेटिक जोन है, एक है polar region, ठीक है ना, एक है हमारा polar region और दूसरा है Tropical region. तो polar region कहाँ पाए जाते हैं? जैसे पोल्स के ऊपर में पाए जाते हैं। तो polar region कहाँ मिलेंगे? पोल्स के ऊपर मिलेंगे। दो पोल्स हैं, एक है नॉर्थ पोल और एक है साउथ पोल। तो जो रीजन नॉर्थ पोल पे पाए जाते हैं उनको आर्कटिक रीजन कहते हैं, आर्कटिक रीजन कहते हैं, और जो साउथ पोल पे पाए जाते हैं उनको अंटार्कटिक रीजन कहते हैं। यहाँ का जो क्लाइमेट होता है वो कैसा होता है? कोल्ड होता है, ड्राई होता है और डार्क होता है, यानी बड़ी ज्यादा यहाँ पे ठंड पाई जाती है, एकदम सूखा है, इनको कोल्ड डेजर्ट के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा ज्यादातर हिस्से में यहाँ पे अंधेरा रहता है, यानी नाइट होती है यहाँ पे, ठीक है ना, यानी बहुत कम सनलाइट ये रिसीव कर पाते हैं over the period of the year. यहाँ पे जो टेम्परेचर रेंजेस होते हैं वो 1 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर के -54 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर होते हैं, यानी it is the extreme places to live on. यहाँ पे रहने के लिए, यानी लोगों के रहने के लिए जो जगह होती है ये उस तरीके के सुटेबल कंडीशंस नहीं है जिस पे लोग जो है अच्छी तरीके से कंफर्टेबली सर्वाइव कर सके। यहाँ पे पाए जाने वाले जो एनिमल्स होते हैं उनके अंदर में उस तरीके के एडॉप्टेशंस पाए जाते हैं जिससे वो अपने जीवन को सर्वाइव कर सके। जैसे पोलर बियर है, मस्क ऑक्सन है, रेनडियर्स है, तो ये सब जो है वो नॉर्थ पोल पे पाए जाते हैं। उसी तरीके से Tropical region की अगर बात करें तो Tropical region कहाँ पाए जाते हैं? This region lies near the equator between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. तो इक्वेटर आपने अगर देखा होगा अर्थ का ऐसा है, तो ये बीच वाला हिस्सा जो है इक्वेटर है, और ये ऊपर का जो हिस्सा है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, तो इनके बीच का जो ये हिस्सा है ये सब सारा का सारा हिस्सा क्या कहलाता है? यही Tropical region कहलाता है हमारा। तो यहाँ पे जो टेम्परेचर रेंजेस होते हैं वो 20 डिग्री से लेकर के -30 डिग्री सेंटीग्रेड तक होते हैं। यहाँ पे हॉट, वेट और कोल्ड हर तरीके के टेम्परेचर जो वेदर कंडीशंस हैं वो देखने को मिलते हैं। यहाँ पे पाए जाने वाले जो जानवर हैं उनमें मंकी है, एप्स है, टाइगर है, एलिफेंट्स है, यानी वैरायटी ऑफ एनिमल जो है इन रीजन्स में पाए जाते हैं। तो ये बायोडाइवर्सिटी के हिसाब से भी एक बड़ा ही समृद्ध रीजन है, बड़ा ही फला फुला प्रॉस्परस रीजन इसको कह सकते हैं आप। तो ये हमारे क्लाइमेटिक जोन है। चलिए अभी हम लोग बात करते हैं एडॉप्टेशन के बारे में और उनके बारे में जानते हैं। तो एडॉप्टेशन क्या होता है? This is the ability of an organism to survive in a particular climatic conditions. तो किसी भी क्लाइमेटिक कंडीशन में कोई अगर एनिमल अगर अपने आप को सर्वाइव करता है या अपने आप को बचा के रखता है तो उसका क्या कहलाता है? एडॉप्टेशन कहलाता है। सबके अपने अपने कुछ ना कुछ एडॉप्टेशंस होते हैं। जो polar region में रहने वाले और एनिमल्स हैं उनके कुछ अपने अलग तरीके के एडॉप्टेशंस होते हैं। जो ट्रॉपिकल रीजन्स में होते हैं या वेट कंडीशन में या रेन फॉरेस्ट रीजन में पाए जाते हैं, उनके अपने अलग अलग तरीके के एडॉप्टेशंस होते हैं। तो एडॉप्टेशन सीधे सीधे मतलब है, तो एडॉप्टेशन यहाँ पे अगर हम लोग समझ सके, एडॉप्टेशन क्या है? The ability of an animal to adjust themselves according to their habitat. तो अपने हैबिटेट या अपने आसपास के सराउंडिंग के हिसाब से जो अपने आप को व्यवस्थित कर ले, जो अपने को आपको उसके लायक बना ले, तो उसका क्या कहलाता है? एडॉप्टेशन कहलाता है। तो यहाँ पे एनिमल लाइफ जो है इसी एडॉप्टेशन के ऊपर में डिपेंड करती है। ठीक है, चलिए हम लोग एक एडॉप्टेशन के ऊपर में बात करेंगे, adaptation in polar region. तो polar region में और पोलर बियर में पाए जाने वाले एडॉप्टेशन क्या होते हैं उनके ऊपर में हम लोग बात करेंगे। चलिए देखिए, अभी हम लोगों ने polar region के बारे में बात की और इसमें हम लोगों ने जाना कि polar region रहने के लायक बिल्कुल भी जगह नहीं है। वहां पे टेम्परेचर बहुत ही ज्यादा कम हो सकते हैं, तो एक्सट्रीम टेम्परेचर होते हैं, ड्राई वेदर होता है, वेदर कंडीशंस ड्राई होती हैं, बहुत ज्यादा ठंड होती है, तो इसलिए वहां पे सर्वाइव करना काफी मुश्किल होता है। तो वहां पे रहने वाले जो जानवर हैं वो दो तरीके के कैरेक्टरिस्टिक शो करते हैं। पहला कैरेक्टरिस्टिक होता है माइग्रेशन, ठीक है ना। पहला कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है? पहला होता है माइग्रेशन, और दूसरा जो कैरेक्टरिस्टिक होता है वो होता है हाइबरनेशन। हाइबरनेशन। तो माइग्रेशन का मतलब क्या होता है? माइग्रेशन का मतलब होता है कि जगह को छोड़ करके चले जाना, मूव कर जाना। तो जैसे साइबेरियन क्रेन की अगर बात करते हैं या आर्कटिक क्रेन्स होते हैं, साइबेरियन क्रेन्स। तो वो जब बहुत ज्यादा वहां पे ठंड पड़ जाती है, जैसे अभी जो महीना चल रहा है, तो बड़े सारे साइबेरियन क्रेन्स जो हैं वो उन आर्कटिक रीजन से यानी नॉर्थ पोल से उड़ करके कहाँ चले आते हैं, भारत जैसे थोड़े से गर्म जगहों पे चले आते हैं। In search of the food, breeding ground, इन सब की तलाश में वो हजारों मील की दूरी तय करके नॉर्थ पोल से मूव करके भारत में चले आते हैं। तो ये एक उनका सीजनल जर्नी है taken by animal to escape extreme climatic condition and in search of food is known as the migration. तो माइग्रेशन क्या है? सीजनल जर्नी है, सीजनल जर्नी है in search of food and breeding ground, breeding ground. उसी को हम लोग क्या कहते हैं? उसी को हम लोग कहते हैं इनका माइग्रेशन। तो ये साइबेरियन क्रेन्स की बात होती है। फिर जैसे हमारे यहाँ टेम्परेचर गर्म होने लगता है, they back to their original places, तो ये होता है। फिर दूसरा होता है हाइबरनेशन। तो हाइबरनेशन में क्या होता है? हाइबरनेशन का मतलब होता है, इसको हम लोग विंटर स्लीप कहते हैं। क्या कहते हैं? Long winter sleep. तो जो भी वहां पे रहने वाले ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे एनिमल्स हैं, जैसे पोलर बियर है, तो आपने सुना होगा कि 6 महीने पोलर बियर जो है अपने आप को आइसोलेट कर लेता है, बिल्कुल भी वो हाइबरनेशन में चला जाता है। तो हाइबरनेशन में जाने का मतलब क्या है? लॉन्ग विंटर स्लीप, बड़ी ठंड पड़ती है, खाना पीना भी नहीं मिलता है, पूरा का पूरा एरिया जो है वो बर्फ से ढका हुआ होता है। तो बर्फ से ढका हुआ है तो खाने पीने की भी तंगी होगी। तो उसके पहले जब कंडीशंस अच्छे होते हैं तो वो बहुत ज्यादा खा पी करके अपने फैट को इतना इंक्रीज कर लेता है कि उसके बाद जब वो विंटर स्लीप पे जाता है तो वहां पे अपने हार्ट बीट को, रेट को स्लो कर लेता है धीरे धीरे। ये उसके एडॉप्टेटिव प्रोसेसेस है जिससे बहुत ज्यादा एनर्जी का लॉस ना हो और शरीर के जो फैट है उसको गर्मी प्रोवाइड करते रहते हैं। और पूरे समय वो लगभग 6 महीने की जो बड़ी ज्यादा ठंड होती है नॉर्थ पोल पे जो अभी चल रहा है, उसके दौरान वो अपने आप को गुफा के अंदर छुपा के रखता है और जब 6 महीने के बाद निकलता है तो अपना शिकार करता है और खाने पीने की तलाश में जुटता है। तो ये जो प्रोसेस होता है छुपने का, खुद को छुपा लेने का, उसको हम लोग क्या कहते हैं? उसको हम लोग कहते हैं एडॉप्टेशन। ये उसका क्या है? ये उसका एक तरीके का एडॉप्टेशन है, ठीक है। तो अपने आप को किसी भी क्लाइमेटिक कंडीशन के अकॉर्डिंग ढालने की ये जो प्रक्रिया है उसी को हम लोग उसका हाइबरनेशन कहते हैं। अब देखते हैं इसी में कि adaptation shown by polar bear. तो adaptation Adaptations of polar bear. तो पोलर बियर के अंदर में किस तरीके के एडॉप्टेशन जो है हमें देखने को मिलेंगे, इसके ऊपर में हम लोग जल्दी से बात कर लेते हैं। तो पहली कंडीशन है यहाँ पे कैमोफ्लेज। कैमोफ्लेज, तो कैमोफ्लेज का मतलब क्या होता है? अपने आप को सराउंडिंग के अकॉर्डिंग बना लेना। हाँ, इसका जो कवरिंग होता है, it has a coat of white fur that help them to hide in white snow, white snow या आइस, ठीक है ना। इसका जो रंग होता है वो सफेद होता है, तो सफेद रंग की वजह से इसकी जो सराउंडिंग होती है, जो बर्फ भी होता है वो भी कैसा होता है, सफेद होता है। तो आसानी से इसको पिक्ड अप नहीं किया जा सकता, इसको देखा नहीं जा सकता, क्योंकि पूरी बर्फ जो है सफेद है और ये भी सफेद है, तो दूर से इसको देखा नहीं जा सकता है। तो दूर से देख नहीं सकते हैं तो अचानक से कहीं अटैक कर देगा किसी भी जानवर के ऊपर में और अपना शिकार कर लेगा। तो ये इसका एडॉप्टेशन है जो इसको उस एक्सट्रीम क्लाइमेट में भी अपना भोजन तलाश करने में मदद करता है। दूसरा जो है इसके ऊपर में ब्लबर है, दूसरा जो है ये ब्लबर है। तो ब्लबर क्या होते हैं? Thick layer of fat under the skin. Skin के नीचे फैट की एक मोटी सी लेयर इसके अंदर में पाई जाती है जो इसके बॉडी को इंसुलेशन देने का काम करती है, इसके बॉडी को इंसुलेट करती है। और बॉडी को इंसुलेशन देगी तो इसको गर्माहट मिलेगी, यानी उस ठंडी जगह में रहने के लायक बना पाएगी। इसके अलावा है सेंस ऑफ स्मेल, तो इसका सेंस ऑफ स्मेल काफी अच्छा होता है, सेंस ऑफ स्मेल। तो ये दूर से ही किसी दूसरे जानवर को सूंघ करके पहचान सकता है कि इसके एरिया में या इसके सराउंडिंग कंडीशन में कौन कौन से जानवर जो हैं वो मौजूद हैं, तो उनको आसानी से ये पिक्ड अप कर सकता है, उनको पहचान सकता है और उनका शिकार कर सकता है। तो काफी दूर से ये सूंघ लेता है। हाइबरनेशन, चौथा है हाइबरनेशन। तो हाइबरनेशन के बारे में अभी हम लोगों ने बात ही की कि हाइबरनेशन में क्या होता है। जब एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशंस होते हैं तो एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशन में यह अपने आप को हाइड कर लेता है 6 महीने तक और वहां से बाहर नहीं निकलता है। तो ये सब कुछ एडॉप्टेशन है जो पोलर बियर जो है अपने आप को शो करता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट यानी जो ट्रॉपिकल रीजन्स हैं, जहां पे हम लोगों ने बात की कि इक्वेटर के आसपास के जो इलाके होते हैं, यहाँ पे वेराइटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं, यानी ये they are the hot spot of the biodiversity. यहाँ पे सबसे ज्यादा नंबर में कोई भी एनिमल जो है वो पाए जाते हैं। तो अलग अलग तरीके के एनिमल एक साथ में एक ही जगह पे जब मिलते हैं तो वो वहाँ की बायोडाइवर्सिटी कहलाती है। अब यहाँ पे देखिए उनके पास में अलग अलग तरीके के एडॉप्टेशन होते हैं, क्योंकि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, बारिश होती रहती है, यहाँ पे कोई ठीक नहीं है कि कब बारिश हो जाए। तो इसलिए वहां पे पहला एडॉप्टेशन एनिमल का होता है कि most of the animal are arboreal. ज्यादातर एनिमल कैसे होते हैं? आर्बोरियल होते हैं। आर्बोरियल का मतलब क्या होता है? पेड़ों पे रहने वाले। तो वहां पे आपको मंकी, एप्स और इस तरीके के गिलहरियां या लिजर्ड्स, इस तरीके के जानवर आपको देखने को मिलेंगे जो पेड़ों के ऊपर में पाए जाते हैं। यह पहला एडॉप्टेशन है। दूसरा है कैमोफ्लेज। क्योंकि अलग अलग तरीके के एनिमल हैं तो उनके पास में अपने आप को छुपाए रखने का, अपने आप को बचाने का कोई इस तरीके का कोई उपाय तो है नहीं, तो वो कैमोफ्लेज कर लेते हैं। कैमोफ्लेज का मतलब क्या होता है कि they change themselves according to their surrounding. अपने स्किन के कलर को, जैसे चैमेलियन या गिरगिट के बारे में आप जानते हैं कि गिरगिट को अगर खतरा होता है तो वो क्या करता है, अपने स्किन के कलर को अपने सराउंडिंग के अकॉर्डिंगली चेंज कर लेता है, उसके पिगमेंटेशन चेंज हो जाते हैं। तो इसी तरीके से कई तरीके के ऐसे जानवर जो होते हैं वो पाए जाते हैं जो अपने आप को अपने दुश्मनों से बचाने के लिए अपने कलर को चेंज कर लेते हैं और उनको पहचान पाना मुश्किल होता है। तो इस प्रोसेस को कहते हैं हम लोग कैमोफ्लेज। तीसरा होता है कि हाई डेवलप्ड सेंस ऑर्गन्स, जैसे टाइगर है, लियोपार्ड्स हैं, तो इनके आई साइट जो होते हैं, रात को भी देखने की जो इनकी क्षमता होती है वो बड़ी स्ट्रांग होती है। दूर से भी यह हल्की सी आवाज को भी सुन सकते हैं, तो इसकी मदद से वो अपने शिकार को पकड़ लेते हैं और अपने आप को जिंदा रखे हुए हैं। कैरेक्टरिस्टिक ईटिंग हैबिट, कह रहे कि वहां पे क्योंकि वैरायटी ऑफ एनिमल्स है तो खाने का कंपटीशन भी होगा, तो उस कंपटीशन में बने रहने के लिए उनके कैरेक्टरिस्टिक फूड हैबिट, यानी सबके अपने अलग अलग तरीके के स्वभाव है, खाना खाने के जो स्वभाव है, फूड लेने के जो स्वभाव है, वो सबके अलग अलग है। उसी तरीके से जैसे एक टोकन की यहाँ पे बात करते हैं, तो टोकन की जो टंग, जो बीक होती है वो काफी ऐसे लंबी सी उसकी बीक होती है, ठीक है ना, इस तरीके से लंबी सी उसकी एक बीक होती है। और इस लंबी बीक की वजह से वो क्या करता है, पेड़ों के जो क्रैक्स होते हैं या जो कोटरे होती है उनके अंदर में जो होल्स होते हैं उनके अंदर मौजूद अपने फूड को भी ये एक्सेसिबल कर लेता है। तो लंबी चोंच की मदद से वो अपने ऐसे खाने को ले लेता है जिसको दूसरे के लिए पाना काफी मुश्किल होता है। तो इस तरीके की चीजें होती है। Wrinkled skin and large ear, जैसे एलिफेंट की बात करें तो उसकी स्किन जो होती है वो रिंकल्ड होती है, रूखी सूखी होती है। तो जब भी वो नहाता है, क्योंकि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, तो वो पानी को सोख लेता है और उसके बाद उसमें से जब इवापोरेशन होता है तो उसके बॉडी को ठंडक मिलती है, क्योंकि उसका ब्लैक कलर भी है और ज्यादा धूप में रहेगा तो उसका शरीर जो है गर्म हो जाएगा। तो इस पानी के एब्जॉर्प्शन की वजह से जब इवापोरेशन होगा तो उसका शरीर ठंडा होगा।
बड़े बड़े कान हैं, तो कान जब हिलेंगे तो उसके बॉडी को यानी उसके ब्रेन को ठंडा रखेंगे। तो इस तरीके से वो अपने आप को इस तरीके से अडॉप्ट किया है ताकि वो किसी भी कंडीशन में अपने आप को सर्वाइव कर सके। तो ये कुछ कंडीशंस थी जिनके ऊपर में हम लोगों ने बात की कि किस तरीके के कंडीशन हो सकते हैं और एनिमल किस तरीके से सर्वाइव करेंगे। ये पूरा चैप्टर ही हम लोगों ने इस वीडियो में डिस्कस कर लिया। I hope कि आपको समझ में आएगा। अगर नहीं समझ में आएगा तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा किसी पार्टिकुलर टॉपिक के ऊपर में, उसके ऊपर में मैं आपको जवाब दूंगा। ठीक है, टिल then आप इस वीडियो को एंजॉय करिए और देखिए। बाय।